नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with Alok online institute में। मैं गौरव रंजन स्वागत करता हूं एक बार पुनः। उम्मीद है कि अच्छे से होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। उत्तर प्रदेश में एक बड़ी महत्वपूर्ण भर्ती परीक्षा आई है, खंड शिक्षा अधिकारी, और खंड शिक्षा अधिकारी के बाद एक और महत्वपूर्ण लिखित परीक्षा होने वाली उत्तर प्रदेश में। चार हजार, चार हजार शिक्षकों की भर्ती होगी एडेड स्कूलों में, ठीक ना। तो उसका विज्ञापन अभी शासनादेश नहीं आया, पीएनपी उसका एग्जाम कराएगी, लिखित परीक्षा के तौर पर उसका भी आपको सिलेबस मिल जाएगा। तो जो लोग टीईटी पास हैं उनके लिए एक सुनहरा मौका है। अगर आप बीटीसी किए हुए हैं और अगर आप खंड शिक्षा अधिकारी का फॉर्म नहीं भर पाते हैं तो आपके लिए एक सुनहरा सुनहरा मौका है। और ऐसे लोग जो बीएड किए हुए हैं, साथ ही साथ टीईटी या सीटेट पास हैं, ठीक ना, टीईटी या सीटीईटी पास हैं, तो उनके लिए दोनों भर्ती परीक्षा महत्वपूर्ण है। लगन के साथ, ईमानदारी के साथ पढ़ते रहिएगा और वर्ष 2020 में एक सीट अपने लिए रिजर्व कर लीजिएगा। बड़ी बड़ी महत्वपूर्ण परीक्षाएं हैं, इसके बाद भी और सारी वैकेंसी आएंगी, जितना अभी तक ज्ञात है उस आधार पर बताया जा रहा है, ठीक ना। तो खंड शिक्षा अधिकारी का हमारे यहाँ बैच चल रहा है। जो भी इस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं, एक सिंपल सी प्रक्रिया है, एक नंबर दिया गया है हमारे यहाँ से, और नंबर जो है वो आपको मैं स्क्रीन पर एक बार लिख दे रहा हूं। नंबर है हमारा eight one one two three, eight one one two three seven eight seven eight five double seven, seven eight five double seven, यह है हमारे संस्थान का नंबर है। इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से BEO Entry लिखकर सेंड कर देना है। जो भी एडमिशन की प्रक्रिया है आपको एडमिशन की प्रक्रिया समझा दी जाएगी। 2020 में जितने भी एक अभी ये नया वर्ष प्रारंभ हुआ है, कैलेंडर आया होगा, नया कैलेंडर ले लीजिएगा। जितनी भी आपको शादी विवाह है जहां पर भी जाना है उनको अंडरलाइन कर लीजिएगा, जितने भी ज्ञात हो। और बकाया दिनों में ईमानदारी से सात से आठ घंटे की तैयारी करना है, और इस तैयारी में हमारा संस्थान आपका पूर्ण सहयोग करेगा। सारी की सारी क्लासें हम लोग अवेलेबल कराएंगे, जो आपसे प्रॉमिस करेंगे वो सारे के सारे प्रॉमिस आपकी पूरी करेंगे हम, ठीक ना। तो इसी इसी उम्मीद के साथ कि आप जल्दी से मैसेज करेंगे और जल्दी से हमारे जो बैच को ज्वाइन करेंगे, इसी उम्मीद के साथ हम आज एक नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं। कल मैंने लाइव पढ़ाया था, भारत का भूगोल में पढ़ा रहा था, उसको मैंने लाइव पढ़ा दिया था। आज मैं आपको मैपिंग के आधार पर कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक कंप्लीट कराऊंगा। तो आज हम विश्व भूगोल प्रारंभ करते हैं और विश्व भूगोल में प्रारंभ करते हैं दक्षिण अमेरिका महाद्वीप। तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का यहां पर मैंने एक डायग्राम लगाया हुआ है, ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है।
अगर हम बात करें तो विश्व का सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है, उसके बाद अफ्रीका, उसके बाद उत्तर अमेरिका, उसके बाद दक्षिण अमेरिका। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से दक्षिण अमेरिका हमारा चौथे स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से दक्षिण अमेरिका चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो यहाँ पर हमारी हेडिंग हो जाएगी दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका, इसी को हम लोग समझेंगे तो दक्षिण अमेरिका। और दक्षिण अमेरिका में पहला पॉइंट हमारा हो जाएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन से नंबर का? क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप, चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप, पहला पॉइंट, ठीक ना, सबसे बड़ा महाद्वीप। ये तो हमने क्षेत्रफल के आधार पर बताया, जनसंख्या के आधार पर आपको ज्ञात करना है, ठीक ना। दूसरा पॉइंट देखते हैं। जब भी देखिएगा, मैं केवल आपको अभी समझा रहा हूं कैसे पढ़ना होता है, चाहे आप एडमिशन हो या ना हो, आपको कैसे पढ़ना है एक तरीका समझा रहा हूं। अब देखिएगा, जब भी महाद्वीप से संबंधित आप महाद्वीप या एटलस को पढ़िएगा, सबसे पहले उसकी दिशाएं ज्ञात कर लीजिएगा। मैं हर बार बताता हूं आपको, फिर से समझा रहा हूं। आगे वाली दिशा पूरब होती है, पीछे वाली दिशा पश्चिम होती है, ऊपर वाली उत्तर होती है और नीचे वाली दक्षिण होती है। अगर हम देखें तो ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पूर्व में अटलांटिक महासागर है और यहां से दक्षिण अमेरिका में एक रेखा गुजरती है, विषुवत रेखा। तो विषुवत रेखा के ऊपर ये अटलांटिक महासागर है पूरब में। तो विषुवत रेखा के ऊपर का जो अटलांटिक महासागर है इसको नाम दे दिया गया नॉर्थ अटलांटिक महासागर, और नीचे वाला है इसको नाम दे दिया गया दक्षिण अटलांटिक महासागर, यानी नॉर्थ अटलांटिक ओशियन विषुवत रेखा के ऊपर वाला, और नीचे वाला हो जाएगा साउथ अटलांटिक ओशियन, दक्षिण अटलांटिक महासागर, ठीक ना। तो अगर हम बात करें कि इसके पूरब में क्या है, तो इसके पूरब में हमें ज्ञात हो जाता है कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पूर्व में अटलांटिक महासागर है। कौन सा महासागर है? तो अटलांटिक महासागर है, ठीक ना। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि पश्चिम में, तो पश्चिम में हमें ज्ञात हो जाता है साउथ। अगर हम पश्चिम में बात करते हैं तो इसके पश्चिम में है साउथ पैसिफिक ओशियन, यानी पैसिफिक मतलब प्रशांत महासागर। इसके पश्चिम में प्रशांत महासागर है। कौन सा महासागर है? तो इसके पश्चिम में जो महासागर है इसका नाम है प्रशांत महासागर। उसके बाद अगर हम दक्षिण में बात करते हैं यानी नीचे, तो यहां पर दक्षिणी महासागर है। दक्षिण में एक महासागर है और दक्षिण में जो महासागर है इसका नाम है दक्षिणी महासागर। क्या नाम है? दक्षिण महासागर या दक्षिणी महासागर। और अगर उत्तर की बात करते हैं तो इसके उत्तर में एक महासागर है, सॉरी महासागर नहीं है बल्कि सागर है, और इस सागर का नाम है कैरेबियन सागर। और सागर के साथ साथ यहाँ पर एक देश भी है जो इसका नाम पनामा है, और ये पनामा जो है वो उत्तर अमेरिका के अंतर्गत, बल्कि हम उत्तर अमेरिका ना कहकर सेंट्रल अमेरिका कहते हैं, सेंट्रल अमेरिका केंद्रीय अमेरिका के अंतर्गत आता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वह कौन सा देश है जो दक्षिण अमेरिका को उत्तर अमेरिका से जोड़ता है, तो पनामा। कौन सा है? पनामा, ठीक ना। इसी पनामा देश में एक नहर का निर्माण किया गया, और पनामा देश में जो नहर का निर्माण किया गया इसका नाम है पनामा नहर। कौन सी नहर है? पनामा। यदि कोई व्यक्ति अटलांटिक महासागर से प्रशांत महासागर आना चाहता है तो उसको एक नहर को पार करना पड़ेगा, और जो नहर वो पार करेगा उस नहर का नाम हो जाएगा पनामा नहर। दूसरे शब्दों में जब कोई भी व्यक्ति अटलांटिक महासागर से, अटलांटिक महासागर से जब कोई भी प्रशांत महासागर में आएगा तो यहाँ पर जब वो पहुंचेगा तो यहाँ पर कैरेबियन सी है, कैरेबियन सागर है, वह कैरेबियन सागर से होते हुए आएगा। तो हम यहाँ से ये भी कह सकते हैं कि पनामा नहर कैरेबियन सागर को साउथ पैसिफिक ओशियन दक्षिण प्रशांत महासागर से जोड़ती है। कहां से? दक्षिण प्रशांत महासागर, आपको याद रखना है, ठीक ना। तो उत्तर में ही, इसके उत्तर में ही पनामा देश है, और पनामा देश में एक नहर है, और पनामा देश में जो नहर है इस नहर का नाम है पनामा नहर। कौन सी नहर है? तो यहाँ पर जो नहर है इस नहर का नाम है पनामा नहर, और ये पनामा नहर अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है, सीधे सीधे शब्दों में, ठीक है ना। ये ऊपर ऊपर की बातें हुई अभी तक। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, हम लोग आगे बढ़ेंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। चलिए इसको हम मिटा देते हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से दो महत्वपूर्ण रेखाएं गुजरती हैं। तीन महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं आपको याद रखना है, कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा। इस महाद्वीप से दो महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं गुजरती हैं और दो महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं, एक तो यहां पर है और इस अक्षांश रेखा का नाम है इक्वेटर यानी विषुवत रेखा, और दूसरी अक्षांश रेखा यहां पर है जिसका नाम है मकर रेखा। तो एक विषुवत रेखा और दूसरी मकर रेखा। तो इस महाद्वीप से विषुवत और मकर दो रेखाएं गुजरती हैं। अगर हम विषुवत रेखा की बात करते हैं तो यह विषुवत रेखा अगर यहां से गुजरती है तो कौन-कौन से देशों से होकर गुजरती है, कौन-कौन से देशों से होकर गुजरती है? तो समझिएगा, यहां पर एक देश है, इस देश का नाम है इक्वेटर, सॉरी इक्वाडोर। यहां पर एक देश है कोलंबिया और यहां पर एक देश है ब्राजील। तो विषुवत रेखा तीन देशों से होकर गुजरती है। तीन देश कौन से हैं? तो एक देश का नाम हो जाता है आपका इक्वाडोर।
इक्वाडोर। दूसरा हो जाता है आपका क्या, तो दूसरा हो जाता है आपका कोलंबिया। इक्वाडोर, इक्वाडोर के बाद दूसरा कोलंबिया, और कोलंबिया के बाद अगला हो जाता है आपका ब्राजील। कौन सा हो जाता है? ब्राजील। तीन देशों से होकर गुजरती है। अगर वहीं अगर विषुवत रेखा के बाद हम बात करते हैं मकर रेखा की, विषुवत रेखा के बाद अगर हम बात करते हैं मकर रेखा की, तो मकर रेखा कहां से होकर गुजरती है? यहां पर एक देश है चिली, चिली के बाद अर्जेंटीना, अर्जेंटीना के बाद पराग्वे, और पराग्वे के बाद ब्राजील। तो चार देशों से होकर गुजरती है। एक का नाम है चिली, चिली के बाद है आपका अर्जेंटीना, चिली हो गया, चिली के बाद हो गया अर्जेंटीना, चिली अर्जेंटीना, अर्जेंटीना के बाद हो गया आपका पराग्वे, और पराग्वे के बाद हो गया आपका ब्राजील। इन चार देशों से होते हुए कौन सी रेखा गुजरती है? इन चार देशों से होते हुए हमारी मकर रेखा गुजरती है। अगर मान लीजिएगा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि दक्षिण अमेरिका के एक ऐसे देश का नाम बताइएगा जिससे, अच्छे समझिएगा, दक्षिण अमेरिका के एक ऐसे देश का नाम बताइएगा जिससे विषुवत रेखा और मकर रेखा दोनों गुजरती हो, तो कौन सा देश है? ब्राजील। मकर रेखा भी गुजर रही है, कौन से विषुवत, कौन सा, कौन सा देश है? ब्राजील, विषुवत रेखा भी गुजर रही है। तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? यहां पर आंसर हो जाएगा हमारा ब्राजील देश, ठीक ना। स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अगला देखिएगा, अगर हम यहां पर पृथ्वी को बनाएं, अगर हम यहां पर पृथ्वी और पृथ्वी का जो रूप होता है उसको हम एक नाम दे देते हैं ग्लोब। इसको हम क्या नाम दे देते हैं? तो इसको एक नाम दे दिया गया ग्लोब। एक ग्लोब है और इस ग्लोब पर यहां से एक रेखा गुजार देते हैं। ये बात तो मैं कई बार समझाया हूं। इक्वेटर यानी जीरो डिग्री अक्षांश, इक्वेटर यानी जीरो डिग्री अक्षांश, इक्वेटर है जीरो डिग्री अक्षांश से ऊपर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाला भाग दक्षिणी गोलार्ध। अगर मैं कहूं कि ब्राजील, सॉरी, अगर मैं कहूं कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप किस गोलार्ध में है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप किस गोलार्ध में है, तो आप देख सकते हैं विषुवत रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र यानी ये, तो विषुवत रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र उत्तरी गोलार्ध में है और विषुवत रेखा के नीचे वाला क्षेत्र जो है, ये विषुवत रेखा के नीचे वाला क्षेत्र जो है वो कहां पर है? वो आपका दक्षिणी गोलार्ध में है। तो उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में, ठीक ना। तो अगर आपसे पूछा जाए कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, तो देखिएगा नाम में जरूर दक्षिण लिखा है, लेकिन ये पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में नहीं है। हाँ, इसका लगभग तीन चौथाई भाग तो दक्षिणी गोलार्ध में है, लेकिन एक चौथाई भाग इसका उत्तरी गोलार्ध में है। तो हम लिख लेंगे कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का लगभग तीन चौथाई भाग दक्षिणी गोलार्ध में है, जबकि एक चौथाई भाग इसका कहां पर है? तो इसका एक चौथाई भाग उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ गई। अगला समझिएगा, अगर मैं यहां पर एक रेखा बनाऊं, इस रेखा का नाम होता है बाबू कर्क रेखा। कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कहा जाता, सॉरी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहा जाता है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ। और यहां पर एक रेखा होती है मकर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, मकर रेखा। एक कर्क रेखा और दूसरी मकर रेखा, एक कर्क रेखा और दूसरी मकर रेखा। तो कर्क और मकर रेखा के जो बीच का क्षेत्र होता है, इस बीच वाले क्षेत्र को भली भांति जानते हैं हम, इस बीच वाले क्षेत्र को नाम दिया जाता है उष्ण कटिबंध। क्या नाम दिया जाता है? इस बीच वाले क्षेत्र को नाम दिया जाता है उष्ण कटिबंध। अगर मैं जब ब्राजील की या जब दक्षिण अमेरिका की मैं जलवायु समझाऊंगा तो सबसे पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि जो हमारा दक्षिण अमेरिका है वह किस कटिबंध में है, उष्ण कटिबंध में है, उपोष्ण कटिबंध में है, शीत कटिबंध में, कहां पर है। तो देखिएगा, मैं यहां पर डायग्राम बनाना चाहूंगा, देखिएगा, समझिएगा बातों को। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से कौन सी बाबू दो रेखाएं गुजरती हैं, एक विषुवत रेखा और एक मकर रेखा, यानी दक्षिण अमेरिका हमारा ऐसा होगा, दक्षिण अमेरिका हमारा ऐसा होगा, यानी एक, एक कौन सी रेखा गुजर रही है, विषुवत रेखा, और एक कौन सी रेखा गुजर रही है, मकर रेखा। तो मकर रेखा यहां से गुजर रही है, तो यहां से मकर रेखा के जो ऊपर वाला क्षेत्र है वो तो हमारा उष्णकटिबंध में हो जाएगा, और मकर रेखा के जो नीचे वाला क्षेत्र, यानी इस वाले क्षेत्र की बात हो रही है, तो मकर रेखा के नीचे वाला क्षेत्र है वो हमारा हो जाएगा शीतोष्ण या उपोष्ण कटिबंध में। कहने का तात्पर्य कि मकर रेखा के ऊपर का, अब भाई मकर रेखा है, मकर रेखा के ऊपर कहीं विषुवत होगी और विषुवत के ऊपर कहीं कर्क होगी, तो मकर रेखा से पूरा का पूरा कर्क रेखा तक के क्षेत्र को हम उष्ण कटिबंध के नाम से जानते हैं, जबकि मकर रेखा के नीचे वाला या कर्क रेखा के ऊपर वाले क्षेत्र को हम उपोष्ण या शीतोष्ण कटिबंध के नाम से जानते हैं। इतनी बात याद रखना। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइएगा कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप किस कटिबंध में है, तो दो कटिबंधों में है। मकर रेखा के ऊपर का भाग उष्ण कटिबंध में है, जबकि मकर रेखा के नीचे वाला भाग शीतोष्ण या उपोष्ण कटिबंध में है। हम इस बात को लिख लेंगे, इस बात को हम लिख लेंगे, हम लिखेंगे दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। अगर दक्षिण अमेरिका के कटिबंध की बात की जाती है तो दक्षिण अमेरिका दो कटिबंध में हो जाएगा। एक मकर रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र, मकर रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र, ऊपर वाला क्षेत्र, तो मकर रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र किस कटिबंध में हो जाएगा? तो मकर रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र उष्ण कटिबंध में हो जाएगा। किस कटिबंध में हो जाएगा? उष्ण। और मकर रेखा के नीचे वाला क्षेत्र, मकर रेखा के नीचे वाला क्षेत्र, तो मकर रेखा के नीचे वाला क्षेत्र किस कटिबंध में हो जाएगा? तो ये हो जाएगा उपोष्ण या शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण या उपोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण या इसी को क्या नाम दे दिया गया? उपोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण या उपोष्ण कटिबंध। क्या नाम दे दिया गया? इसी को नाम दे दिया गया शीतोष्ण या उपोष्ण कटिबंध, ठीक ना। अब मैं इतना क्यों समझा रहा हूं, लोक सेवा आयोग का एक प्रश्न है और इस प्रश्न को आपको अच्छे से समझना है, ठीक ना, समझिएगा। यहां पर विषुवत रेखा है और यहां पर मकर रेखा है। हमने आपको बताया कि पूरा का पूरा विषुवत रेखा के ऊपर, सॉरी मकर रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र उष्णकटिबंध, यानी ये वाला क्षेत्र, ये पूरा का पूरा क्षेत्र ये उष्णकटिबंध में है। एक क्वेश्चन पूछा गया उसमें लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षा में, पीसीएस का है, मुझे सन याद नहीं है, पीसीएस का है। दक्षिण अमेरिका के एक ऐसे देश का नाम बताइएगा, अच्छे समझिएगा, दक्षिण अमेरिका के एक ऐसे देश का नाम बताइएगा जो उष्णकटिबंध में स्थित नहीं है, अर्थात जो उपोष्ण कटिबंध में स्थित। भाई दक्षिण अमेरिका दो ही कटिबंधों में है, या तो उष्ण में या उपोष्ण या शीतोष्ण में। तो कह रहा है दक्षिण अमेरिका के एक ऐसे देश का नाम बताइएगा जो आंशिक या पूर्ण रूप से उष्णकटिबंध में स्थित नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत भी उष्णकटिबंध में नहीं है। अगर कोई अगर चिली का नाम लेता है तो गलत लेता है, क्योंकि चिली से मकर रेखा गुजरती है तो चिली के ऊपर वाला क्षेत्र यानी ये, ये तो उष्णकटिबंध में आ जाएगा। अगर बात करें अर्जेंटीना का तो अर्जेंटीना के थोड़ा सा ऊपर वाला क्षेत्र भी ये भी उष्णकटिबंध में आ जाएगा। अगर बात करें पराग्वे की तो ये भी आ जाएगा, ऊपर के तो सब है ही। तो एक देश है जो उष्णकटिबंध में नहीं है बल्कि पूर्ण रूप से उपोष्ण कटिबंध में है, देश का नाम ये रहा और देश का नाम है उरुग्वे। दक्षिण अमेरिका का उरुग्वे एकमात्र ऐसा देश है जो पूर्ण रूप से उपोष्ण या शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। आपको याद रखना है कहां पर है, उपोष्ण या शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है पूरे दक्षिण अमेरिका में एक देश। और देश का नाम अगर हम बताएं तो देश का नाम है उरुग्वे। देश का नाम क्या है? तो इस देश का नाम है उरुग्वे देश। कौन सा देश है? तो यहां पर एक देश है और इस देश का नाम हो जाएगा आपका उरुग्वे देश। दक्षिण अमेरिका का एकमात्र ऐसा देश जो पूर्ण रूप से दक्षिण सॉरी पूर्ण रूप से उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है, ठीक है ना, क्लियर है। अब हम लोग मानचित्र के अंदर एंट्री कर रहे हैं, मानचित्र को पढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए इसको हम मिटा देते हैं, समझिएगा। हम सबसे पहले देशों की काउंटिंग कर लेते हैं कि टोटल कितने देश हैं, और जैसे मैं काउंटिंग करूंगा ऐसे ही आपको अपने एटलस में प्रत्येक महाद्वीप के संदर्भ में इसी प्रकार से आपको काउंटिंग करनी है, ठीक ना। चलिएगा, हम लोग पहले एक बार क्लॉकवाइज घूमेंगे, एक बार एंटी क्लॉकवाइज। यहां से स्टार्ट करते हैं, इक्वाडोर एक, कोलंबिया दो, वेनेजुएला तीन, गुआना चार, सुरीनाम पांच, फ्रेंच गुआना सात, ब्राजील, ब्राजील सात, उरुग्वे आठ, ठीक ना, आठ हो गए। अब यहां से ऐसे नीचे आएंगे सीधे, आठ हो गए थे ना, पराग्वे, ओ सॉरी, पेरू, पेरू नौ, बोलीविया दस, पराग्वे ग्यारह, अर्जेंटीना बारह, चिली तेरह। तो दक्षिण अमेरिका के अगर कुल देशों की बात करें, दक्षिण अमेरिका के अगर कुल देश की बात करते हैं, total country in South America, तो इनकी संख्या आ जाती है तेरह। अब इन तेरह देशों में से क्षेत्रफल के आधार पर, किस आधार पर? क्षेत्रफल की दृष्टि से इनमें कोई ना कोई एक सबसे बड़ा होगा और कोई ना कोई एक सबसे छोटा होगा इन तेरह देशों में से। तो अगर बात करें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से इन तेरह देशों में से कोई ना कोई एक बड़ा और एक छोटा होगा, तो सबसे बड़ा तो हमें दिख ही रहा है ब्राजील है, विश्व का पांचवां सबसे बड़ा देश है ब्राजील। पहला कौन सा है? पहला रूस, फिर कनाडा, फिर चीन, फिर यूएसए, उसके बाद ब्राजील, ठीक ना। तो याद रखना है। अब दक्षिण अमेरिका के अगर सबसे छोटे देश की बात करते हैं तो यहां पर है जिसका नाम है फ्रेंच गुआना, फ्रेंच गुआना, ठीक ना। अच्छा लग रहा है ना, एकदम से बस समझते चलिएगा, एक एक पॉइंट क्लियर होगा। कुल देशों की संख्या तेरह, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा ब्राजील और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा तो सबसे छोटा फ्रेंच गुआना। अब अगला समझिएगा, अगला समझिएगा, चारों ओर आपको पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। दक्षिण अमेरिका में सभी देशों के पास क्या तटरेखा है? तटरेखा का मतलब होता है क्या सभी देश तट के किनारे स्थित हैं या सभी देश समुद्र के किनारे स्थित हैं? तो शायद नहीं, तो शायद नहीं। दो देश दक्षिण अमेरिका में ऐसे हैं जिनके पास तटरेखा नहीं है या जो तट के समीप स्थित नहीं है। कौन कौन से? तो देख लीजिएगा, मैं आपको दिखा देता हूं। एक देश का तो नाम है बोलीविया, चारों ओर से धरातल से घिरा हुआ है, ठीक ना, चारों ओर से धरातल से घिरा हुआ है। और यहां पर एक और मिल जाता है पराग्वे, ये हो गया। तो बोलीविया और पराग्वे दक्षिण अमेरिका के दो ऐसे देश हैं जिनके पास तटरेखा का अभाव पाया जाता है। दूसरे शब्दों में वो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, आपसे पूछेगा दक्षिण अमेरिका के ऐसे दो देशों के नाम बताइएगा या ऐसे देशों के नाम बताइएगा जो चारों ओर से धरातल से घिरे हो। याद करिएगा, भारत का परिचय पहला लेक्चर या दूसरा लेक्चर होगा, दूसरा लेक्चर जहां तक। तो ऐसे देश या ऐसे राज्य जो चारों ओर से धरातल से घिरे होते हैं उनको हम स्थल आबद्ध राज्य या स्थल आबद्ध देश कहते हैं। देश है तो देश, राज्य तो राज्य। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा दक्षिण अमेरिका के ऐसे दो देश जो चारों ओर से धरातल से घिरे हुए, तो चारों ओर से धरातल से घिरे हुए दो देश हैं, एक का नाम बोलीविया है और दूसरे का नाम पराग्वे। तो यहां पर अगला पॉइंट हम क्या लिखेंगे? अगला पॉइंट लिखेंगे बोलीविया, बोलीविया एवं पराग्वे, बोलीविया एवं पराग्वे क्या है? स्थल आबद्ध, स्थल आबद्ध क्या है? स्थल आबद्ध देश हैं। दूसरे शब्दों में इन्हीं को हम कह सकते हैं इनके पास तटरेखा नहीं है, इनके पास तटरेखा का क्या है? तटरेखा का अभाव है, तटरेखा नहीं पाई जाती, इनके पास तटीय रेखा यानी जलीय सीमा इनके पास नहीं है, ठीक है ना। बना लीजिएगा इसको। चलिए अगला देखते हैं। अगर मैं कहूं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा ब्राजील है, आप देखिएगा सारे देश ब्राजील को स्पर्श कर रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन तब भी दो देश ऐसे हैं जो ब्राजील को स्पर्श नहीं करते हैं। दक्षिण अमेरिका में ब्राजील को स्पर्श न करने वाले दो देश हैं और दोनों देश आपको बखूबी दिख रहे होंगे। यहाँ पर इक्वाडोर देश है और यहाँ पर एक देश रहा चिली। कौन सा देश रहा? तो यहाँ पर एक देश हो जाता चिली। तो दक्षिण अमेरिका के दो देश जो ब्राजील को स्पर्श नहीं करते, अच्छे समझिएगा, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, एक देश का नाम है इक्वाडोर और दूसरे का नाम है चिली। इक्वाडोर एवं चिली। तो इक्वाडोर एवं चिली के बारे में हम क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे ब्राजील को स्पर्श नहीं करते हैं, ब्राजील को स्पर्श नहीं करते हैं, ब्राजील को स्पर्श नहीं करते हैं। तो दो देश ऐसे हैं दक्षिण अमेरिका में जो ब्राजील को स्पर्श नहीं करते हैं, एक का नाम इक्वाडोर और दूसरे का नाम चिली, ठीक ना। टोटल देशों की संख्या दक्षिण अमेरिका में तेरह, और तेरह में से दो देश अगर ब्राजील को स्पर्श नहीं करते हैं तो ब्राजील को स्पर्श करने वाले देशों की संख्या ग्यारह। जैसे आप ग्यारह कहेंगे गलत हो जाएगा, जैसे ग्यारह बोलेंगे तो ये गलत हो जाएगा। अगर मैं कह रहा हूं कि दक्षिण अमेरिका में टोटल देशों की संख्या है तेरह और ब्राजील को ना स्पर्श करने वाले या ऐसे देश जो ब्राजील को स्पर्श नहीं करते वो हैं दो, तो ब्राजील को स्पर्श करने वाले देशों की संख्या दस, ना कि ग्यारह। ब्राजील भी तो एक है भाई, ब्राजील तो एक है, तो ब्राजील थोड़ी ना अपने आप को स्पर्श करेगा। तो देख लीजिएगा कौन कौन से दस हैं, हम आपको दस की काउंटिंग करा देते हैं। दस देश ब्राजील दक्षिण अमेरिका में ऐसे हैं जो ब्राजील को स्पर्श करते हैं। फ्रेंच गुआना एक, सुरीनाम दो, गुआना तीन, वेनेजुएला चार, कोलंबिया पांच, पेरू छह, बोलीविया सात, पराग्वे आठ और यहाँ पर अर्जेंटीना नौ और उरुग्वे दस। तो ब्राजील के दक्षिण अमेरिका में दस देश ऐसे हैं जो ब्राजील को स्पर्श करते हैं, ठीक ना, ना कि ग्यारह, ठीक ना। तो एक क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक ना, ब्राजील के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। क्वेश्चन इस प्रकार था। पहला, ब्राजील अटलांटिक महासागर के तट पर है, बिल्कुल सही बात है, अटलांटिक महासागर के तट पर है। दूसरा, ब्राजील से कर्क और मकर दोनों, सॉरी ब्राजील से विषुवत एवं मकर रेखा दोनों गुजरती, ये भी सही है। तीसरा, ब्राजील गहरे देशों को स्पर्श करता है, ब्राजील ग्यारह देशों को स्पर्श करता है। और चौथा ऑप्शन था कि ब्राजील क्षेत्रफल की दृष्टि से दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। तो कौन सा? अब उसमें कूट थे, पहला दूसरा सही है, पहला दूसरा तीसरा सही है, पहला दूसरा तीसरा, इस प्रकार से थे। तो तीसरा गलत है। ब्राजील ग्यारह देशों को स्पर्श नहीं करता है, बल्कि ब्राजील दस देशों को स्पर्श करता है। कितने देशों को स्पर्श करता है? दस। इसी प्रकार से आपसे क्वेश्चन में पूछे जाएंगे, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, ठीक ना। तो अगर मैं यहीं पे लिख लूं ब्राजील को स्पर्श नहीं करते, ठीक है ना। ब्राजील को स्पर्श करने वाले देश, ब्राजील को स्पर्श करने वाले देश, ब्राजील को स्पर्श करने वाले देश, ब्राजील को स्पर्श करने वाले देश कौन कौन से हैं? तो ब्राजील को स्पर्श करने वाले देशों की संख्या पूछी जाएगी, तो याद रखना ब्राजील को स्पर्श करने वाले देशों की संख्या हो जाएगी आपकी दस। अभी मैं मैं पढ़ा रहा था, ऊपर ऊपर की बातें हो रही थी, अब एंट्री करते हैं मानचित्र में अंदर की, ठीक ना। यहां पर दो देश है, एक का नाम पेरू है और दूसरे का नाम बोलीविया है। पेरू और बोलीविया की सीमा पर यहां पर एक लेक है, एक झील है, ठीक ना। पेरू और बोलीविया की सीमा पर ये पेरू रहा और ये रहा बोलीविया, ये इन दोनों की सीमा पर यहाँ पर झील है और दोनों की सीमा पर जो झील है, इस झील का नाम है टिटिकाका झील, ठीक ना। तो एक देश है पेरू और दूसरा देश है बोलीविया, एक देश है पेरू और दूसरा देश है बोलीविया। तो पेरू और बोलीविया की सीमा पर, पेरू एवं बोलीविया की कहां पर सीमा पर एक झील है और इस झील का नाम है टिटिकाका झील। एक झील है, इस झील का नाम है टिटिकाका झील। और ये जो टिटिकाका झील है यह क्या है? विश्व की सबसे ऊंची, विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील, विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील। नौगम्य झील का अर्थ क्या होता है? तो नौगम्य झील का अर्थ होता है ऐसी झीलें जहां पर हम क्या चला सकते हैं, ऐसी झीलें जहां पर हम नाव चला जा सकते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि टिटिकाका से भी अधिक ऊंचाई पर झीलें नहीं हैं, बिल्कुल हैं, टिटिकाका से भी अधिक ऊंचाई पर झीलें हैं, लेकिन उन झीलों में नाव नहीं चलाई जाती है, क्योंकि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे तापमान में कमी आती है तो बर्फ पाई जाती है। तो विश्व की वह सर्वाधिक ऊंची झील जहां पर नाव चलाई जा सकती है, तो विश्व की वह सर्वाधिक ऊंची झील जहां पर नाव चलाई जा सकती है टिटिकाका झील है, इसलिए नाम दे दिया गया विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील। कहां पर है? पेरू और बोलीविया की सीमा पर है, ठीक ना। कहां पर है? तो पेरू और बोलीविया की सीमा पर है। अगर हम पेरू की राजधानी की बात करते हैं तो पेरू की राजधानी लीमा है।
और राजधानी को हमेशा हम स्टार से बनाएंगे। कई बार वो राजधानियों को सुमेल करने के लिए पूछ लेता है। पीसीएस प्रीलिम्स 2019 की परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य एशिया से कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, चार देश लिखे थे, उनके सामने उनकी राजधानियां लिखी थी और पूछा गया था सुमेल कीजिएगा, तो राजधानी याद करते हुए चलना है। और बोलीविया की राजधानी जो है वो ये रही लापाज। बोलीविया की राजधानी क्या है? लापाज है। और ये जो बोलीविया की राजधानी लापाज है, ये जो बोलीविया की राजधानी है लापाज, ये बोलीविया की राजधानी लापाज विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी है। विश्व की सबसे ऊंची राजधानी, सबसे ऊंची राजधानी, या हम ऐसा भी लिख सकते हैं सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी का नाम बताएं तो विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी का नाम हो जाएगा आपकी क्या? तो राजधानी का नाम हो जाएगा लापाज। कहाँ की राजधानी है? तो राजधानी ये कहाँ की? बोलीविया की। कहाँ की राजधानी है? बोलीविया की, ठीक ना। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। चलिए अगला देखिएगा, यहां पर एक देश है और इस देश का नाम है इक्वाडोर देश। क्या नाम है? इक्वाडोर। इक्वाडोर देश में आपको दो ज्वालामुखी पर्वत याद रखने हैं। इक्वाडोर देश में एक ज्वालामुखी पर्वत है जिसका नाम है कोटोपैक्सी, और ये कोटोपैक्सी जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा क्या है? विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी। आपसे पूछा जाएगा विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी का नाम, तो विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी का नाम है कोटोपैक्सी। क्या नाम है? कोटोपैक्सी। दूसरा, इसी इक्वाडोर देश में, इक्वाडोर देश में एक चोटी है या एक पर्वत है जिसका नाम है चिम्बाराजो। क्या नाम है? चिम्बाराजो। और चिम्बाराजो क्या है? तो चिम्बाराजो है इक्वाडोर की सबसे ऊंची चोटी। इक्वाडोर की क्या है? इक्वाडोर की सर्वोच्च चोटी। इक्वाडोर की सर्वोच्च चोटी का नाम, तो इक्वाडोर की सर्वोच्च चोटी का नाम है चिम्बाराजो। क्या नाम है? चिम्बाराजो। दोनों आपको याद रखनी है, इक्वाडोर की सबसे ऊंची चोटी और विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी। तो सक्रिय ज्वालामुखी का मतलब होता है ऐसे ज्वालामुखी जिनसे वर्तमान समय में लावा निकल रहा है, ज्वालामुखी प्रक्रिया हो रही है और भविष्य में भी इनसे लगातार ज्वालामुखी प्रक्रिया होती रहेंगी। तो ऐसे को, ऐसे ज्वालामुखी को हम क्या नाम दे देते हैं? तो ऐसे ज्वालामुखी को हम सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं, ठीक ना।
तो आज मैंने आपको ऊपर ऊपर बताया, कल इसके हम पर्वत और पर्वत के साथ साथ नदी और यहाँ पर घास के मैदान बड़े इंपॉर्टेंट हैं, उन सबको एक नजर में कल देखेंगे कल के लेक्चर में, ठीक ना। तो मित्रों आज हम यहीं रख लेते हैं और कल इसके आगे मिलेंगे। फिर से एक बार आपके लिए आवश्यक सूचना है कि जो लोग भी हमारे यहाँ संचालित किए जाने वाले बैच खंड शिक्षा अधिकारी Block Education Officer में वाले बैच में ऑनलाइन बैच में एडमिशन लेने के इच्छुक हैं, अभी भी देर नहीं हुई है। नंबर है eight one one two three seven eight five double seven five double seven. फिर से एक बार बोल रहा हूँ, eight one one two three seven eight five double seven. इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से, याद रखिएगा WhatsApp के माध्यम से BEO Entry लिखकर सेंड कर देना है। एडमिशन से संबंधित सारी की सारी जानकारी आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी और आपको बैच में एडमिशन दे दिया जाएगा। टाइमिंग क्या है, ये सारी चीजें वहां पर आपको बता दी जाएंगी, ठीक ना मित्रों। तो आज यही रखते हैं, इसके आगे आपसे रूबरू होते हैं कल। धन्यवाद।